विधायक बने भैया तो भौकाल कैसे चूके। कुछ ऐसी ही खबर Rajasthan के Churu से सामने आई, जहां BJP विधायक harlal saharan सरकारी काम कर रहे ट्रांसपोर्ट इंस्पेक्टर से ही भिड़ गए और सत्ता की हनक दिखाने लगे। दरअसल मंगलवार सुबह 7 बजे Churu के रतनगढ़ रोड पर ट्रांसपोर्ट इंस्पेक्टर रॉबिन सिंह अपनी ड्यूटी पर तैनात थे। इस बीच जब वहां एक ओवरलोड ट्रक पहुंचा तो ट्रांसपोर्ट इंस्पेक्टर ट्रक की जांच पड़ताल करने लगे। तभी पता चला कि इस ट्रक पर तो नंबर प्लेट तक नहीं है। इसके चलते कार्रवाई के तहत ट्रांसपोर्ट इंस्पेक्टर इस ट्रक का चालान काटने लगे। बस फिर क्या था, वहां मौजूद लोगों ने विधायक जी को फोन घुमाया। सूचना मिलते ही विधायक harlal saharan भी दमदमाते हुए मौके पर पहुंच गए और वहां पहुंचते ही मानो किसी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी की तरह आरटीओ कर्मियों पर ही कार्रवाई करने लगे। विधायक जी तो आरटीओ की गाड़ी की तलाशी लेते भी नजर आए। वीडियो में देखिए कैसे आरटीओ कर्मी की गाड़ी की तलाशी लेते विधायक जी नजर आ रहे हैं।
जनप्रतिनिधि बात ही नहीं करते आप, की गाड़ी है, जनप्रतिनिधि बात ही नहीं करते ना। आप चेक कर लो सर, अच्छी तरीके से चेक कर लो।
पैसे यहाँ थोड़े मिले,
नीचे ले आओ, नीचे ले आओ, नीचे ले आओ।
पैसा यहाँ थोड़ा मिले,
पैसा तो बोलेरो पाड़ो।
जूते है ना, इनमें चेक करो।
अरे नीचे आ जा, मैं क्या करवाती हो रे।
देखते ही देखते चालान काटने को लेकर वहां विवाद जैसी स्थिति बनती दिखाई दी। मौके पर मौजूद लोगों और विधायकों ने आरटीओ की टीम को ट्रक नहीं ले जाने दिया। BJP विधायक सहारण समेत कई लोगों ने इंस्पेक्टर की गाड़ी का घेराव किया। कुछ लोगों ने गाड़ी के आगे लेटने का भी प्रयास किया। ट्रांसपोर्ट इंस्पेक्टर रॉबिन सिंह तो अपना काम कर रहे थे, लेकिन रॉबिनहुड बन सत्ता की हनक विधायक harlal saharan दिखाते नजर आए। विधायक जी की इस कारस्तानी के चलते इंस्पेक्टर रॉबिन सिंह ने ट्रक के काटे गए चालान में लिखा कि विधायक harlal saharan ने गाड़ी नहीं ले जाने दी और चाबी निकाल ली। विधायक ने जबरन हमारी गाड़ी की तलाशी ली, जिसमें उनको कुछ भी नहीं मिला। उन्होंने सरकारी काम में बाधा उत्पन्न की है। ट्रांसपोर्ट इंस्पेक्टर की तरफ से बनाए गए चालान पर विधायक जी अपने विकास कार्य की झलक देखकर और तमतमा गए और ट्रांसपोर्ट इंस्पेक्टर रॉबिन सिंह पर खुद के साथ ही अभद्रता का आरोप लगा दिया।
मौके पर उस समय डीएसपी सुनील झाझड़िया मौजूद थे। उन्हीं के जरिए विधायक जी ने ट्रांसपोर्ट इंस्पेक्टर के खिलाफ एसपी Churu को शिकायत भी दर्ज करा दी और अब इस पूरे मामले को विधानसभा तक में उठाने की बात कह रहे हैं। चलिए एक बार फिर से देखिए कैसे विधायक जी रॉबिनहुड बनकर आरटीओ की गाड़ी की तलाशी ले रहे हैं और आरटीओ कर्मी बिना किसी विवाद के विधायक जी को गाड़ी चेक भी कराते नजर आ रहे हैं।
जनप्रतिनिधि बात ही नहीं करते आप। की गाड़ी है, जनप्रतिनिधि बात ही नहीं करते ना। आप चेक कर लो सर, अच्छी तरीके से चेक कर लो।
पैसे यहाँ थोड़े मिले, जूते हैं
नीचे ले आओ, नीचे ले आओ, नीचे ले आओ।
पीस आई है थोड़ा मिले,
पैसा तो बोलेरो पाड़ो।
जूते हैं नहीं, इनमें चेक करो।
अरे नीचे आ जा, मैं क्या करवाती हो रे।
खैर, शिकायत विधायक जी ने की है तो एसपी साहब संज्ञान भी लेंगे, लेकिन इस विवाद का वीडियो तो बता रहा है कि विधायक जी आरटीओ की टीम की कार्रवाई में खुलेआम बाधा डाल रहे हैं। सवाल यह है कि किस कैपेसिटी में आरटीओ की इस कार्रवाई को रुकवाने विधायक जी पहुंचे थे। ओवरलोड ट्रकों से होने वाले हादसों और बिना नंबर के वाहनों से होने वाले अपराध का जिम्मा भी क्या विधायक harlal saharan उठाएंगे?